हेलो इस्टोल्स तो आज की जोड़ियो में अग्यान सीखने वाले लॉट कंट्रोल टेक्निक जथा नीद्रम पद्दती इस चप्टर लेंटे एक वीडियो अपरोड हो चुका है जिसकी लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूगा उस वीडियो में हमने क्या सीखा था उस व लोगो संभावना अगर प्लॉटी फाइंड आट करना हो तो कैसे करना होता है जिसका सम्स में ये शॉट आट किया हुआ था ओगे जिसकी लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूगा तो आप जरू चेक आट करके आज की सुडियो में तो आज हमें एक न्यू मेधा सेकेंड मेधा सिक्नाल है जो सम्स के अंदर है वो है पोईजन डिस्टिप्रिशन ये वाले मेधा तो इस मेधड के हम प्रैक्टिकल सम्स शॉल करेंगे तो वीडियो पसना है तो लाई जरू कीज़ेगा और पहली बढ़ा रहे तो सबसाइब जरू किज़े क्योंकि आने व देखा गया प्रोपोर्शन डिफेक्टिव ऑफ लॉट फाइप परसेंट और फाइप परसेंट और फाइंड प्लान वन थाउजन हंड्रेड एंड टू ओके और ये वैल्यू दी गई है मैं जो सम्स में इस्तिमाल कर दिये है तो देखिएगा तो सम्से पहले है सम्स नंब दिया गया प्लान वन थाउजन हंड्रेड एंड टू ओके डिफेक्टिव में स्पीडेस दिया गया था फाइप परसेंट तो अब देखिए मोस्टा उनको मैथर या दिया नहीं गया कि कौन सी मैथर अपलाएगा ना तो मैंने आपको सॉटकट का मैथर यान अखरा थे कि जब भी capital N की value अगर 200 से less होगी ना तो hyper geometric कि स्थमाल करना है और वहेंपर 200 से more होगी capital N की value 200 से more होगी ना तो मैं poison की method कि पॉस्टन करना रहेगा capital N तो यहां दिखेँ समिसे में capital N किना दिया गया 1000 दिया गया है मैंसे 200 से मोर है तो हमें जो probability find out करनी रहेगी न वो poison के methods से find out किया जाएगा तो let's start करते है तो सबसे बहले capital N की value है 1000, smell N की value है 100 और D दियागा defective 2 दियागा, means maximum 2 होगा तो D is equal to 0 भी होगा 1 भी होगा और 2 भी होगा अब बात करता है formula की तो formula लगाएंगा poison का, okay तो poison का formula होता है वो बुछ ऐसा है PA is equal to, means somehow is equal to E raised to Np into Np की D power upon D factor, यह poison का formula होता है, तो सबसे बहले में किसकी value finding करने होती है, Np की right, तो Np की value के लिए है small Np, यादा किएगा, poison में small Np इस्तिमाल होता है, जबकि capital N, आइपो geometric में इस्तिमाल होता है, तो small N कितना है यहाँ पर? 100, और P कितना है? 5% 5% means क्या हुआ? 0.05 means 5 divided by 100, तो कितना हो जागा? 0.05 100 into 0.05 is equal to Np कितना हो गया हमारा? 5 हो गया, तो value लगते है आपर, यहादा है कि D बाइबर 0 भी है, 1 भी है, 2 भी है, 0 की probability 1 की और 2 की 3 होगी, साथ में solve करनी रहेगी, तो apply करते हैं, Np is equal to 5, E, Np is equal to 5, again Np is equal to 5, और D, D कितना ले रहा हम? जीरो, अपॉन में 0 भी है, अब Sam करेंगे, प्लस करके, 1 के लिए करेंगे, अब D is equal to 1 हो जाएगा, तो वही फॉर्मला, E, Np is equal to 5, Np is equal to 5, D बराबर क्या जाएगा? बराबर 1, अपॉन में 1 वैक्टोरियन, अगें, अब 2 के लिए solve करेंगे, राइट, E, Np बराबर 5, Np बराबर 5, D is equal to 2, अपॉन में 2 फैक्टोरियन, अब यार रहे हैं, जो E की पावर रहेगा, उसकी वैल्यो में, संस में गीवन होगी, always, वहीं संस में क्या दीएगे, य E की 5 है न, 0.006737, ये वैल्यो में को दी गई है, अलएड़ी संस के अंदर, ये वैल्यो में राइटम कर गएना है, E की 5 के जगा, 0.0063, sorry, 6737, इन्टु में, 5 के 0 मिसके आएगा, 1 ही आएगा, अपॉन में 0 फैक्टोरियन, अचर भी 1 आएगा, प्लस, Sam अगें, E की 5, उसकी वैल्यो में लिगना है, 0.006737, और 5 की 1 आप करेंगे, तो क्या जाएगा, 5 अपॉन में 1 फैक्टोरियन सब 1 होता है, प्लस, अगें, E की 5 आप करेंगे, तो 25 हो जाएगा, 5 इंटु 5, अपॉन 2 इंटु 1, 2 हो जाएगा, अब फाइनल हमें 2 करना रहेगा, तो इस कांसर तो वह जाएगा, 0.006737, प्लस यहाँ पर इंटु 5 करेंगे, और दिवाइद 1 करेंगे, तो आएगा, 0.033685, प्लस, इंटु करेंगे 25 और दिवाइद करेंगे 2, तो आएगा 0.08421, तो अगे तीनों का आएगा, अगा प्लस कर देना है, 0,1 और 2, तो हमारो आएगा बन पी, आ is equal to 0.1246, यह हो गया, मत्ताब प्रोबिरिटी का आंसर, तो चैकाइट करते है, समस के अंदर, तो दिखेएर गा, यह समसेच का आंसर, 0.1246, तो यह हुआ पोईजन, तो पोईजन मेतडों को आपके इतार शिम्पल फईडाट करना रहेगा, याद है कि है, जब भी capital N की value 200 से more होगी तो apply करना नहींगा ठीक है अब बात करते हैं अगर यह topic हम next studio में लेगे अगर यह topic हम सीखने आवाल है वो topic सीखेंगे AOQ और ATI यह topic हम लोग next lecture में हम complete करेंगे तो आज स्क्राइब उड़ी समझ में अगर यह जड़ी समझ में